नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel AXON CLASSES में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे भारत की मृदा से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो आज का वीडियो जो Indian geography का 19 नंबर वीडियो है, इससे पहले हमने आपको 18 वीडियो करवा दिए हैं जो हमारे चैनल के आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। दोस्तों हमारे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, ये वीडियो अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना। दोस्तों ये क्वेश्चन किसी न किसी एग्ज़ाम में आए हुए हैं, यानी कि ये एग्ज़ामों के अंदर बार बार रिपीट होते रहते हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार भारत में कितने प्रकार की मिट्टियां पाई जाती है? तो इसका आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन, आठ प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं। दो नंबर क्वेश्चन है, क्षेत्रीय विस्तार और कृषि के महत्व की दृष्टि से भारतीय चट्टा मिट भारतीय मिट्टियों में कितने प्रमुख वर्ग है? तो इसका आंसर होगा सी नंबर ऑप्शन चार। तीन नंबर क्वेश्चन है, भारत की सर्वाधिक महत्वपूर्ण मिट्टी कौन सी है? तो इसका आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन जलोढ़ मिट्टी। यह नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी होती है, इसमें पोटास की बहुलता होती है। यह मिट्टी लगभग बाईस प्रतिशत क्षेत्रफल पर पाई जाती है। यह दो प्रकार की ये दो प्रकार की मिट्टी होती है, बांगर और खादर में। पुराने जलोढ़ मिट्टी को बांगर कहते हैं, नई जलोढ़ मिट्टी को खादर कहते हैं। चार नंबर क्वेश्चन है, भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर किस प्रकार की मिट्टी का विस्तार पाया जाता है? तो इसका आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन जलोढ़ मिट्टी। पाँच नंबर क्वेश्चन है, क्षेत्रफल के आधार पर भारत की मिट्टियों के सभी अवरोही क्रम क्या है? तो इसका आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन जलोढ़, लाल, काली, लेटराइट। छह नंबर क्वेश्चन है, भारत के विभिन्न विभिन्न प्रकार की मिट्टियां पाई जाती है, इसका प्रमुख कारण है? तो इसका आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन जलवायु संरचना एवं उच्च आवर्त की विविधता। सात नंबर क्वेश्चन है, तटीय मैदानों और उत्तर भारत के मैदानों की उत्कृष्ट मृदा है? तो इसका आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन जलोढ़। आठ नंबर क्वेश्चन है, नवीन जलोढ़ को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन खादर। नौ नंबर क्वेश्चन है, पुरानी जलोढ़ मिट्टी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन बांगर। दस नंबर क्वेश्चन है, भारत के उत्तरी मैदान की मृदा सामान्यतः कैसी बनी है? तो इसका आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन तलोत्तन से। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, गंगा के जलोढ़ मिट्टी की भूमि सतह के नीचे लगभग है? तो इसका आंसर होगा 600 मीटर, ए नंबर ऑप्शन सही होगा। बारह नंबर क्वेश्चन है, गंगा के मैदानों का गंगा के मैदानों की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है? तो इसका आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन बांगर। तेरह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस प्रकार की मिट्टी के लिए न्यूनतम उर्वरक की आवश्यकता होती है? तो इसका आंसर होगा सी नंबर ऑप्शन जलोढ़ मिट्टी। चौदह नंबर क्वेश्चन है, गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है? तो इसका आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन बांगर।
पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, भारत के समस्त तल का भाग कितना प्रतिशत जलोढ़ मिट्टी से ढका हुआ है? तो इसका आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन चौबीस परसेंट। सोलह नंबर क्वेश्चन है, जलोढ़ मिट्टी में जब बालू के कणों और चिक्का की मात्रा लगभग बराबर होती है तो उसे क्या नाम दिया जाता है? तो इसका आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन दोमट। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, भारत में पाए जाने वाली कौन सी मिट्टी क्रेस्टिशियस युग में दरारी उद्भेदन से निक्षेपित पदार्थ से, पदार्थों से बनी है? तो इसका आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन काली मिट्टी। अठारह नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी मिट्टी प्रायद्वीपीय भारत में अधिकतम अधिकतम क्षेत्र पर विस्तृत है? तो इसका आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन काली मिट्टी। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी होती है? तो इसका आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन काली मिट्टी। बीस नंबर क्वेश्चन है, लावा के प्रवाह से किस मिट्टी का निर्माण होता है? तो इसका आंसर होगा काली मिट्टी, बी नंबर ऑप्शन सही होगा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, काली मिट्टी का विस्तार पाया जाता है महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और गुजरात, इन इसका आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन, इन सभी में राज्यों में पाई जाती है काली मिट्टी। बाईस नंबर क्वेश्चन है, काली मिट्टी किस फसल की खेती के लिए सर्वाधिक उपयोगी होता है? तो इसका आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन कपास। तेईस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी जैव पदार्थों से भरपूर भरपूर होती है? तो इसका आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन काली मिट्टी। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, काली मिट्टी के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो इसका आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन, इसकी जुताई अधिक करनी पड़ती है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, किस मिट्टी का निर्माण बोसाल्ट चट्टानों के विखंडन से हुई है? तो इसका आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन काली मिट्टी। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, किस मिट्टी में कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती? तो इसका आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन काली मिट्टी। सताईस नंबर क्वेश्चन है, भारत में काली कपासी मिट्टी को किस स्थानीय नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन रेगुड़ या रेगुर। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मिट्टी के बारे में यह कहा जाता है कि इसकी जुताई स्वतः होती रहती है? तो इसका आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन काली मिट्टी। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, भारत में लाल मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार पाया जाता है। तो इसका इसका आंसर होगा सी नंबर ऑप्शन आंध्र प्रदेश एवं तमिलनाडु में। तीस नंबर क्वेश्चन है, प्रायद्वीपीय भारत में क्षेत्रीय मृदा के निम्न प्रकारों में से कौन सा है? तो इसका आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन लाल व लाल और पीली मृदा, बी नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। यह वीडियो आपको कैसे लगी हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। बस आज के लिए इतना ही, कल मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।